जिस माहौल में आप पैदा होते हैं वो इस माहौल के अनुरुप आपकी भावना ही तयार हो जाते हैं इंसान के साथ में जो भी वो जो करता है वो सुन्दर चीजे करता है भयानक चीजे करता है तो वो उसके भावना से पैदा होते हैं इस शरीर को कोई लेना देना नहीं, आप उसका जरुरते कैसी पूरे कर रहे हैं, लेकिन भोगना तो आपको ही पड़ेगा, आपका जो ध्यान है, वो जागूरत है, क्या इसके उपर आपका जीवन निर्धारित होता है, आपकी जरुरते तो आप पूरी करने वाले होई, कुछ हो रहा है, तो ये जीवन जीने का तरीका हर कोई जी सकता है, लेकिन ध्यान चाहिए, सही और गलत की डिसिजन करने की ख्षमता होती है, और इसी ख्षमता की वज़े से इंसान जानवर से अलग है, और जिस दिन इंसान सही और गलत का फैसला भूल दाता है, उसमें औ तो आपके अंदर जो भावना ही पैदा होगी वो भी आप देख सकेंगे, वो आप खुद पैदा करेंगे, भावना बाहर से प्रभावित होना और स्वभाव से निर्मित होना इतना सा फर्क है, इतने से फर्क की वज़े से आपका जीवन शांदार की जगह खतरना हो जाता है दुनिया में ऐसा कोई धागा नहीं, जो प्रेम से मजबूत हो, जो वसल से मजबूत हो, जो करुणा से मजबूत हो, कोई नहीं, इसलिए तो पुत्र के साथ या पुत्रे के साथ मा का रिस्ता इतना गहरा हो, आपको गीला होना है, अपने आप, आपने को कुछ नहीं करना है तो बारिश का इंतजार करना पड़ेगा, बारिश आ गई, जाना उसके ओपर, आपको ठंडी लग रही है, धूप का इंतजार करना, धूप में चले जाना, आपको कुछ नहीं करना है, वो ऐसे थंडी निकल जाए, सही गलत है, वैसे आपका अगर ध्यान नहीं लगता है, त ध्यान अगर हम जागुरुत रख सके तो आप जो भी करेंगे सही करेंगे दोस्तों ऐसा क्यों होता है कि हम करने कुछ और जाते और उसके परणाम कुछ और होते कोई नहीं चाता कि मेरे जीवन में भयनक चीजे घड़े कि उसके नतीजे भयनकर घटित हो इसे कोई नहीं चाता लेकिन घटते तो है इंसान जो भी कर्म करता है दिख्थे तो शरीर से है लेकिन उसके पीछे जो प्रेरना होती है वो भावना से होती है अब यह भावना पैदा कैसे होती है आज तक कि जो आपके अनुभव हैं उन्स सभी अनुभवों की एक जानकारी आमारे दिमाग में जमा हो जाती अब इसमें थोड़ा समझना जटिव इसलिए हैं कि दिमाग मतलब हमारे उपर जो यह देड की लोग का जो गोला है हम इसे दिमाग कहते हैं लेकिन वाकई यह ऐसा नहीं है कि यह आपका एक सेंटर है जहां पर कुछ गतिविदियां एक साथ में होती है लेकिन इनसान का जो ब्रेन होता है वो डिन ने में भी होता है हर कोशिका में उसका दिमाग होता है और एक जो दिमाग होता है वो आपके पेट में होता है जिसे गड़ ब्रेन कहते है एक तो हुआ दिमाग जो हम सब जिसे जानते है साइन जिसे दिमाग कहता है दूसरा हो गया हमारी हर कोशिकाओं में जो पूरी जानकारी लाखो करोड़ो साल से जमा करके बैठा है और तीसर वह हमारा गड़ ब्रेन तो गड़ ब्रेन से भावनाय पैदा वह थी तो यह भावनाय कैसी पैदा होंगी जैसे आपके जीवन का नजरिया होगा जब किसी जोपर पट्टी का बच्चा किसी को गाली देता है उसके लिए वो उसका बचाव होता है कि उसका वो संस्कार होता है क्योंकि वो गाली ही उसकी भाषा होती है क्यों क्योंकि जिस माहौल में वो पला है उस माहौल में प्रेम के लिए कोई जगा नहीं सव्वात के लिए कोई जगा नहीं कोई संसकार नहीं तो जब वो पैदा हुआ तो पैदा होते ही उसका सामना इन सभी चीजों से कठोर और कठीन चीजों से हुआ दो वक्त की रोटी उसको चीन के लेनी पड़ती जपकरता मानना पड़ता है खुद के लिए मान चिनना पड़ता है मुझे नमस्कार करो जबर्दस्ति नमस्कार करवाना पड़ता है खुद का सनमान खुद जताना पड़ता है तो इस माहौल में ओ ऐसे बनेगा गाली देना उसके लिए आम भाशा है किसी की इज़त ना करना उसके लिए संसकार है तो उसकी भावना यह कैसी रहती है आम समाज के प्रति के समाज हमारा शोशन कर रहा है उसके उपर अन्याई कर रहा है उसने यही देखा है बच्पन से जिस माहौल में आप पैदा होते हैं उस माहौल के अनुरुप आपकी भावना ही तैयार हो जाती है अगर ऐसा इंसान आप किसी बहुती शांदार और बहुत संस्करित वात्तावरण में आप उसको छोड़ दे तो उसे तिल मिला जाता है वहां का वात्तरों एकदम से अलग होता है आप किसी शराबी को किसी भजन की मंदिर में छोड़ दीजिए वो बेहाल हो जाता है उसका जो बेहाल होना है वो उसकी जो भावनाय बनी है उसके लिए हुआ है तो सद्गुर आज हमें यही कह रहे है कि इनसान के साथ में जो भी वो जो करता है वो सुन्दर चीजे करता है भायानक चीजे करता है तो वो उसके भावना से पैदा होती है शरीर और भावना ये अलग होती है कैसे समझे कि भावना ये अलग होती है और ये भावना ये अलग होती है इसलिए हमारे साथ अच्छा बुरा होता है हम खुद करते हैं नतिजा अलग हो जाता है चाहते कुछ और होता कुछ और है हम मरठी में बोलते ना करने गए गनपती ह मारूति यह जीकतीcido बनाने के और हनुमान जी बन गये। इसे हो जाता है। ऐसी ही जीवन है हमारा। तो ए जो जीवन है। इतना मुश्किल क्यों है क्योंकि शरीर की जरुषे हैं। शरीर है उसकोघा काना चाहिए ुसको शुरक्षा चाहिए उसको सुकह चाहिए.. इस वारश चाहिएं यह आप उसके पूरा कैसे करेंगे तो वह जरुत की अनुसार होता है तो आपके शरीर कि जरुट क्या हें है वो अलग बात है और पूरा कैसे करते वह अलग बात है कि अगि भूख का और गोलगप्य का क्या लेना देना यह बहुत बड़ा संगर्श है आज की जनरेशन का बहुत बड़ा संगर्श है कि भूख लगी है तो मिटाए कैसे चाट खाले बहल पकोडी खाले और खाने के बाद उससे कोई एनर्जी नहीं मिलती पेर तो भर जाता है तो जो पचाने में चलपटा है हलका है जिससे किसी को सुष्टी अच्छी लगती है तो कोई सुष्टी का जिससे आपको एक्दम आदस पैदा हो ऐसा कुछ खाना है जिससे आपको चंचलता पैदा हो ऐसा भी कुछ खाना है जिससे आपको स्वास्त मिले ऐसा भी खाना है तो सत्विक है, तामसिक है, राजसिक है, तीनों तरीके का खाना है, लेकिन आपका जो गड़ ब्रेन है न, वो जैसी भावनाएं पैदा करेगा आप, उसको जिसे आपने आदित लगा ही न है, वो वैसी भावनाएं पैदा करता है, और वैसे खाने का मन करता है आपका, तो आ इस शरीर की जरुरत है, आपको पैसे कमाएगे तो खाना पेदा होगा, तो आपको सुरक्षा मिलेगी, आपको घर मिलेगा, तो आपका जो यहां से वहा जाना है, आपका आणा जाना उसके लिए इस शरीर काई ぜाना है ना कितना बाड़ा लगा उसको कोई लगा कुछ नहीं मन को कोई बाड़ा नहीं लगता क्योंकि वह जाता ही नहीं आपके अंदर जो मेमरी में पड़ा है न वही पिक्चर दिखा कि आपको ब्रहमित करता है कि वहां गया था हलो समझ में आरे बात लेकिन शरीर को वहां लेके जाना पड़ेगा शरीर को जब आपको लेके जाना पड़ता है तो उसके लिए कुछ घर्च करना पड़ता है उसके लिए कमाना पड़ता है तो पैसा चाहिए तो पैसा चाहिए यह जरुरत है जीवन की शरीर की लेकिन वो वह दुझात कैसे पूरे करे तो कोई चोरी करता है उसकी भावना चोरी में पूरी दुनिया सारी लुट लई है मैं लुटूंगा क्या फरक वरता है यह भावना पैदा होगी बचपन से अगर बच्पन में सिखाया गया कि आरे चीन के ले लो तुम्हें जो चाहिए वो चीन के मिलेगा ऐसे नहीं मिलेगा उसे अगर जंगल में जो शेर भग भेड जो है वो कैसे अपनी शिकार को जपटा मारते हैं और उसके नौच लेते हैं और उसको मार कर खाते हैं वो द स्धारना है उसके भावनाहिं वैसिसी बंजाते हमेए हो गलत लग लग रहा है लेकिन उसको खुद के लिए पसाई लग रहा है उसक्तिक लिए बात बताए जो गुद्टे मावालि होते क्या उनकी परिवार नहीं होते हैं क्या उनके बच्चे इस शंसकार्वय से भावना ही पिदा हो गई दूसरे वह इमानदारी से कमा के खाते हैं को भरस्टराचार से कमा के खाते हैं पूरा शिस्टमखा रहा है मैं खा तो क्या बल्द हो गयا старा म्याल मुनां जो है कमा के लाए या दान का लाए पेट तो भरे का या आपका वाल्या कोडी था जब वो गया नारज जी के कहने पे तेरे पापो के लिए कौन जिम्मेदार है जिनके लिए तु कर रहा है उनको पूछ क्या तु हर दिन किसी को मार रहा है हत्या कर रहा है इंतने साथ रांजन तु तुन्हें हत्याई की तो घर गया भीवय को को पूछा बचों को पुछा माबाप को पूछार्च इस चत्राल की लिकिनulyr करने तूम क्या कर रहे है उसके जरूरत्यें सिपूर कर रहे लेकिनmal नबौगना तो आपको ही पढ़े temos फिर वाल्या को जाके तपश्यरह करने पड़ी उसका वालमी की हो गया वाल्या को तो नारद मिल गया आपको मिले ना मिले पता नहीं तो कौन जगाएगा हमें हम इतनी बड़ी भेंकर अपरात तो करते नहीं तो हम जाकते भी नहीं मैं हमेशा कहता हूं जो थोड़ा-थोड़ा पीता है न शराब जो थोड़े-थुड़े गुना'T गुन है इक करता है तो चोटे-चोटे किसी इस जोड़ बोलिया इसकी साथ छुगली कर ली थोड़ा जार रुपे का फ्रोड कर लिया ऐसे करने वाले कभी सुधरते नहीं समझ दीजिए थोड़ी शराब पिने वाला कभी छोड़ता में वह बंद भी करेगा तो वापिस चलो करेगा और ऐसे पिया की नहीं पिया समझता भी नहीं है ऐसे थोड़े-थोड़े भरस्टा चरे आप आपको सब जगा मिलेंगे थोड़े-थोड़े गुंडे मावाले आपको सब जगा मिलेंगे लेकिन जो बहुत शराबी होता ना इतना शराबी है पियक कर बोलते 24 घंटे धुत रहता है शराब में 24 घंटे पूरी धरती उसके लिए घुमती रहती वो खुद घुमाता है दरती को उसके लिए तो घुमाता है उसकी भावन वैसी होती है कि होती है न अ एक बार एक गाव के पीछे फास में एक नदी बेती थी और नाव से जाना पड़ता था तो शाम को जो नावाडी नाव को बांद देता था उस गाव में एक शरब इता हर दिन अपने दोस्त के साथ जाता था ऐसा दोस्त लेके जाता था कि जो पीता नहीं था और उस पार जाके उसको थोला पैसा देता था तो शरब पीके आता था हर दिन एक दिन उसके साथ में जाने वाला मिला नहीं, तो अकिला गया, जाते वक तो बहुत सांदार गया, उदर से पी के आया, पी के आया, नाव में बैठा, पतवार चलाई, राद भर पतवार चलाई, घरी नहीं आ रहा है, उसे लगा गाउन छोड़के, दूसरे गाउन चला गय बहके क्या, नदी में बहके बहके, तो वैसे ही निंद गई, सो गया, सुबह जब ठंडी हवा चूटी, तो जाग गया, शराब का नशा उतर गया, तो देखा, मही कहां गया, तो देखा, नाव का जो दोर था, वो बांदा ही हुआ था, जगह पे इपतवार मार रहा था, र जागुरत है, क्या, इसके उपर आपका जीवन निर्धारित होता है, तो सद्गुर्ण आज हमें वही बता रहे है, को जीवन में आपकी जरुरते, देखो, शारीग सुक्का हर शरिर को इच्छा होती है, तो कोई प्रेम से पाता है, कोई बलतकार करता है, कोई शादी करता है, तो कोई विश्या के पास चला जाता है, तो ये मार्ग अलग-अलग है, जिसकी भावना जहां पर वो समाईत हो जाती है, अनुकुल हो जाती है, वो उस मार्ग से उस सुख को पाता है, पैसा हो, सुख हो, भूजन हो, जीवन का कोई भी, कोई भी जरुरत हो, कोई बाड पर लulation में रहता है कोई तो राष्टे पर टेंट लगा के बेच जाते कोुई तो खुले में रहता है कर से ठोपने का दूल जो जर्रोत है इंसान के इंसान की जर्रोते होती है वह अलग-अलग मार्ड से वो उसको पूरी कर सकता है ये लिए मार्ग गोताई करता ही आपकी भावना है तो सद्गुरु हमें कह रहे हैं कि आपकी जरुते तो आप पूरी करने वाले वह तभी तो जिंदा रहेंगे लेकिन आपका जीवन आप वो जो जरुते हैं अब किस निशांदार तरीकी से करते है ये जीवन की क्या है एक सुन्दरता है रोटी तो हर कभी बनाता है बहुत सारी नक्षे बनाते है आज ऑस्टिलिया का बनाया कल महाराष्ट्रा का बनाया कभी श्रिलंका का बनाया कोई कोई बहुत हुशार होते रोटी बना लेते हैं और एक प्लेट रखते हैं बीच में काटते हैं दिमाग कुछ ज़ञटी नहीं है उनकी रोटियां बहुत गौल होती है एकदम से गौल लेकिन उसमें कोई मजा नहीं तो दोस्तो जीवन जो है कर्म तो कुछ करना ही है लेकिन सुन्दर ता सिखीजे शांदार तरीकी सिखीजे अगाज हो दुनिया को पता चले अरे कहीं कुछ हो रहा है तो यह जीवन जीने का तरीका हर कोई जी सकता है लेकिन ध्यान चाहिए अब थोड़ा साइंस में आपका जो ब्रेन है ना उसके दो हिस्से एक नियो कोटेक्स है एक लिम्बिक कोटेक्स है नियो कोटेक्स मतलब जो उपरी हिस्सा है पूरा और लिम्बिक कोटेक्स अंदर का हिस्सा है जो लिम्बिक कोटेक्स है वो जानवर के पास भी होता है लेकिन उसके पास में नियो ionome cortex नहीं होता जहां से हमारा brain stem आता है मतलब हमारा skeleton आता है पीछे से nervous system जहां से शुरू हो जाती है तो हमारी vors जहां खतम हो जाती है वहाँ से छोटा brain केते ब्रेंस टेम होता है पहले और उसके उपर एक छोटा सा गोला होता है छोटी दिमाग जैसा उसको क्या कहते हैं लिंबिक कोटेक्स में कहते हैं वो जो लिंबिक कोटेक्स है वो हर जानवर के पास होता है वो क्या पैदा करता है वो पेन और प्लेजर पैदा करता है या तो उसे दर्द समझता है या सुकून समझत है कि जानुवर को से दो ही ऐइसास होते हैं एक दर्द हÄंए टू आपने देखा होगा Šil 밑 आप जो कि हाती होता है इतना ब़लर हुष होता है उसके जो महावद बैड़ता है उसके हात में क्या होता है अंकूष होता है अंकूष मतलब आहिसे देखा और आपने उसके सीधे दांत होते हैं और पीजे टेड़े भी होते हैं उसको पीछे खीच सकते हैं और आगे भी ढखल सकते हैं तो आगे ढखल दिया तो उसको समझ आता है कि आगे जाना है पीछे खीच लिया तो समझ लेना रुकना है तो उसके दर्द दिया जाता है, क्या दिया जाता है, जानवर को अगर प्रशिक्षित करना है ना, तो उसे दर्द दिया जाता है, या उसको प्लेजर दिया जाता है, खाने के लिए कुछ दिया जाता है, तो यह हमें समझता है, यह से जानवर को भी समझता है, लेकिन जानव इसमतलब जो उपरी जो जो मसालेदार उपर का जो आवरने पूरा वो घडिया घडिया से बनाए उसको नियो कोटेक्स कहते है उपर वाला पूरा तो उसके अंदर सही और गलत की डिसिजन करने की ख्शमता होती है और इसी ख्शमता की वज़े से इंसान जानवर से अलग है और जिस दिन इंसान सही और गलत का फैसला भूल जाता है उसमें और जानवर में कोई अंतर ने रहे तो ध्यान लगाना मतलब सही चीज़े करना तो ध्यान एक अशरीरिक क्रिया है इसलिए मुश्किल है तो आप अगर आपके जीवन को शांदार बनाना चाहते हैं न तो आपके शरीर के अंदर नहीं बना सकते हैं आपको शरीर के बाहर जाना पड़ेगा क्योंकि एक तरफ आप सोच सकते हैं कि आपकी इंद्रिया है देखिए पूरी दुनिया को आपको समझना है तो आँखे क्या करने पड़ेगी खुली रखने पड़ेगी सही गलत है सही गलत है अगर आपको ऐसी दुनिया देखनी है जो अलोकिक है तो इस चमड़ी की आँखों से नहीं देखी जा सकती है उसके लिए आपको आखे बंद करने पड़ती है देखिए जो सिंगर होता है जब उन्ची आवाज लगाता है तो अपने आप उसके आखे बंद हो जाती है जब आप किसी से बहुत प्रेम करते हैं ना मा के पास जाते हैं आपके गुरू के पास जाते हैं या आपके प्रियव्यत्ति के पास जाते हैं जितने भी प्रेम में आप जब भी होते हैं तो आपके आखे बंद हो जाती है वहा अनुव है वो इंद्रिय तक सिमित है जब तक आप इंद्रिय तक सिमित है अब आप खाना खाते हो तो खाना जब आपके जिवां तक और आपके शरीर तक सिमित है तब तक तो आप सुख में से उसकरोगे लेकिन जब आप खाना आपके अंत्रिय तक अतिंद्रिय तक आप पह तो आपको ध्यान एक मार गए तो ध्यान का मतलब होता है आप जागुरुत हो कि अगर आपका ध्यान हमेशा जागुरुत है तो आप से कभी गलती है नहीं होती नहीं प्रकुति से आप हमेशा जुड़ते रहते हैं जागुरत रहते हैं तो आप अगर जागुरत रहेंगे तो आपके अंदर जो भावना ही पैदा होगी वो भी आप देख सकेंगे वो आप खुद पैदा करेंगे भावना बाहर से प्रभावित होना और स्वभाव से निर्मित होना इतना से फर्क है इतने से फर्क की वज़े से आपका जीवन शांदार की जगह खतरनाक हो जाता है भयानक हो जाता है जो सुन्दर हो सकता था वो भयानक हो जाता है आप जो चीज़े आज जबरदस्ति आप उसको प्रप्त कर रहे हो वही चीज़े आपको प्रेम से प्रप्त होगी अपने आप प्रप्त होगी खुद के चली आएगी अइसा धागाए वो धागे से आपने देखा होगा कब्立法 स्रीकुष्ण आए इसे खिसते और राधा चली आती है प्रमाने क्या प्रेम का धागा बहुत मुझ भूत होता है दुनिया में ऐसा कोई धाला नहीं, जो प्रेम से मजबूत हो, जो वसल से मजबूत हो, जो करुना से मजबूत हो, कोई नहीं, इसलिए तो पुत्र के साथ या पुत्रे के साथ मा का रिस्ता इतना गहरा होता है, जितना लंबा जाए उतना तंता है, तो अगर आप तो ध्यान जागूरत रखना हमेशा और अगर आपका ध्यान नहीं जागूरत होता है तो उसके लिए फिर क्रिया योग है आप सुबह उठना सुबह में वातावन देशे हम बोलते ना आपको गिला होना है अपने आप आपने को कुछ नहीं करना है तो बारिश का इंतजार कर लेगा बारिश आ गई जाना उसके ऊपर आपको ठंडी लग रही है धूप का इंतजार करना धूप में चले जाना आपको कुछ नहीं करना है वह ऐसे थंडी निकल जाएगी सही गलत है वैसे आपका अगर ध्यान नहीं लगता है तो आपको सुबह उठना है वह वात्ताव करते हैं काम भी ऐसे करते हैं करते हैं कोई फोन भी ऐसे करता है क्या है वात्तवरन का प्रिनाम हो जाता है और जो प्रभाव में जिने वाले लोग होते उनके लिए बहुत जरूरी है कि आप सुबह उस वात्तावर में और प्रकुति की एक सुन्दरता देखिए उसी वक्त बहुत गहरी नेंद लगती है विष्ट्र को छोड़ने का मन नहीं होता है इसी को इनिर्ष vapor के थे है जरत्त व के डिदे शरीर आपको नीचे खीशत है वह भी टाकत हो जाता है म coração हर पंचमाफुन ताकत हो जाता है क्योंकि अप्रकुथी अपनी और ऑपनी सुन्दर्ता पर होती है निखार पर होती तो पृत्वी ऑपने ताकत्वर होगि सुरज म्हचा रहोगा चंदा अपनी यह भी अगनी तो आप किसके साथ जुड़ना चाहते हैं यह आपके ऊपर है एक बार आपने वह कपड़े फेग दिये आप विस्तर से बाहर आ गए और जब आप कुछ खुद को क्रिया में ढाल देते हो तो अपने आप वो क्रिया अच्छी लगने लगती है बस वो क्षन है वहां से तूट कर यहा जाना वही द्यान है ध्यान में जाने के लिए आपको खुद को तयार करना पड़ेगा आपका शरीर आपको मजबूर करेगा रोकेगा लेकिन आपको खुद को रोकना नहीं है अगर आप इसा कर सके और एक बार आपने उस द्यान को गाई नहीं, तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि जिस चीज का हमें पता ने, उसका हम आनंद कैसे ले, डूबे कैसे, हमने कभी पानी में खुद को डुबाया है नहीं, तो डूबने का जो मजा है, तो कैसे पता चले, हमने तो इतना ही पता है, डूबने से मरते हैं, हमें यहीं का समगरी मिल जाती है ना तो आप पंडुब्व की तरह नीचे चले जा सकते हैं घंटों नीचे रह सकते हैं दुनिया को पता है लुया सुस्ती मर गया लेकिन ये तर गया है ये तर गया भुषागर में तैर के चला गया तो दोस्तों हमें यीह हमेशा याद रखना है अगर हमें इस जाँत से शांदर तरीके से जिना है तो घ्यान जागुर। रखना पड़ेगा और द्यान अगर हम जागुर। रख सके तो आप जो इसा हुटा है घुट के लिए निजल देंज को इसा होता हैyin घुटके मुश्किले पएदा करता है ही किसी आज सदुगू है कि इंसान जो भी सुन्दर चीजे कर रहा है, जो भी भैनक चीजे कर रहा है, वो या तो क्रोध में करता है, या तो प्रेम में करता है, या तो मुह में करता है, या तो बदले की भावना में करता है, या लोब में करता है, तो उसकी भावना जैसे बन जाते हैं, वैसे वो करता है भावना से सब कुछ पैदा हो रहा है और भावना के पहले हम यह बहुता होती है या तो अनुभों से या विचारों से कहां से पैदा होती है या तो अनुभों से कल आपने गुलाज जम खाया एसी डिवधिक का कल यह ने कि दोचार मेनी हो गया इसा अब दोचार मेनी भी कल यह था ना आज फिर खाएंगे तो अनुव आपका क्या हो जाएगा आपके मूह में अभी पानी आ गया क्यों पता है बहुत सारे को मूह में पानी आ गया है हाज मिलने वाला है तो मुझ में पानी आ गया क्यों वो लंबा सा वो एकदम सौप्ट और उसकी जो स्वीटनेस है अरे यार अभी तो ज्यादा हो गया सर अभी लाई दो यह हुँआ क्या होगी जिवंत हो गयी विचार था एक विचार है क्या माई गुलाब चाम था का भावना और तो छाए थी यादे हैं दिमाग में विचार उन्हें यादों को जिवंत करता है और वहां तो यह जो और आ पैद्यार करता है प्लेजर करना क्या तो अलग बत이 यह मिलेगा और एक तो यह भावना जो है अगर आपके पास में अगर किसी शादी के गुलाब जाम की आनुबह होगा जो एक हॉल से दूसरे हॉल तक चला जाता है सुबह की शादी का बच्चा हुआ गुलाब जाम श्याम की शादी में चला जाता है गाली से नया हो जाते वहां जाके, आप उसने आपको उसका अनुबो आभी भी याद है, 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 उपर से कितना स्वाप था और अंदर कंचे थे, तो अंदर कड़क था, वो अनुबो भी है, तो जिसने ये अनुबो लिया है, वो इसा करेगा, नहीं चाहिए, और जिसने वेदिक का ल लेकिन आप जागरू करहोगे, तो आप खुद भावना पैदा करोगे, आपको पता है, कि ये कौन सा है, तो आप तुरंत, हाँ ठीक है, ये खाने का है, तो मजा लेंगे, ये नहीं खाने का है, तो वो मुह भी टेडा नहीं करेंगे, क्यों करना, नहीं खाना है, तो टेड करना है इन सब चीजों को हम शांदार तरीके से भी कर सकते हैं लेकिन करते कैसे बहुती घटिया तरीके से करते हैं तो हमें जीवन बोरिंग लगने लगता है ही हिरु व एक यह 悠ंच ना मैं कि क्लाज due है ठोग एक ही चीज का श्रहन लगते ना तो प्रकुमति आपको और देती मिलता ह्याओ अब की design कियो व कोई नया शूज लेके आता है नया शूट लेका तयंWe बोलेंगे सार क्या जो बैसते निए पुरानी बसती बैसते ने कप्डिक वहसे लेक आने इक है तो नया क्योंट नह्या क्यूंट आरे जो लेक्या है उसता मुनाओ क्रीक कुछ नहीं पहलो हची फइदा करो बड़ी पैदा करो हैं तो सब कुछ किसके और म्ह силь अम्हारे ऊपर हैं हम दो हम्हारे हातिले मीं ब्रह्मान देख सकते हैं कठोती में गंगा देख सकते हैं नहीं तो गंगा में जाके भी आपको वहां पर गंदगी दिखेगी क्या दिखेंगी गंदगी दिखेगी बोले इतना गंदे पादी में मैं ना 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 ओके तो बोरिंग से कैसा आता है तू टेस्ट करके लिता है क्या सही गलत है तो हमेशा याद रखना पूरा जो जीवन का जो ढाचा है वो पूरा आपकी तरफ से है बाहर से नहीं है आपकी तरफ से भावना ये पैदा हुई तो सुन्दर पैदा होंगी और बाहर के प्रभाव से हुई पता नहीं कैसे होंगी तो जो नियंत्रन है वो आ आपको जो ध्यान जाता है आपको बंबई जाना है तो ध्यान में चाहिए रास्ता चाहिए अभी जहां पे है और जो चला रहे गाली वो सामने आपका द्यान चाहिए आपका द्यान कहां पर Uh आपको बंबई का रास्ता दिख रहा है, वो फ्लाइवर दिख रहे है, वो बड़ी-बड़ी बीडिंग दिख रहे है, अरे सामने ट्रक है, धड़क जाओ उसमें, तेरी बंबई इधर ही हो जाएगी, जाएगा भी तो आम्बिलोंस में जाएगा तो, जीवन ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्यों ध्यान नहीं है, तो अपेक्षाएं आपके ध्यान को भटका देती है, शिक चिल्ली की तरह, शिक चिल्ली बना देती आपको, तो जीवन सुन्दर है, उसको शांदार बनाईए, और जीवन का आनन दीजे, हमेशा ध्यान में मस्त र और जैसा चाहे उतना शांदार जीवन बनाईए धन्यवाद